दक्षिन नागपूर के मानेवाडा चोग स्थीद बाला जी नगर में गौरो नाई का कान्हा स्वीट्स नामक रेस्टारेंट है इस रेस्टारेंट में नाश्ता करने आये योकों ने रेस्टारेंट के मालिक से हप्ता वसुली की मांगी जिसके आधार पर असली पुलीस ने शुबम नामक व्यक्ति को गिरबतार किया है मिली जानकारी के नुसार शिवम और शुबम का साथी रोशन हजारे महालक्षमी नगर पर बाइक पर सवार होकर गौरफ के रेस्टारेंट में आये और उन्होंने दुकान के काउंटर पर नाश्ता मांगते हुए गाली गलोच करनी श्रू कर दी नाश्ता मांगने के बाद वेटर ने पैसे मांगे तो रोशन गौरफ के पास आकर गालिया देने लगा और उसे कमर पर लगा हतियार दिखाते हुए उससे हफ्ता वसूली की बात कह दी आपको बता दे कि ये दोनों ही आरोपी आपराधिक प्रवर्ति के बताय जा रही हैं उनकी परिसर में दहशत होने से वह कई वैपारियों से उकाही भी करते हैं ऐसी दबे ओठ चर्चा है चकड़ासी विगाल करूं तेयाना पैशे मागनी केलियोती परन्तु को नी तरी आसे पुकट मदे चाहाना स्टापी आला ये तासे आसा विचार करूं तेया विल तक राध दीली नहुती परन्तु पाँट स्टार केला त्या दो गांचा स्टा तिस्रा मित्र रोशन हजारे है रोशन हजारे गेला आनी त्याना दुकानात जाओं काउंटर वर्चा मुलिशी असलील बोल्ला त्याना नंतर माल काला बोलो तेरे भाईको तो हफ्ता लगेगा ही औनों हर हफ्तेला पाच तरके चा जालीला गटने और उन तेन आपले गड़ गुना दाखलकेला अभीलेक वर चा आरोपया असले मोला अपले शुभम फुल जेले आनी शिवम चा उधरी यन्ना गोने प्रकटकरन पतका जामदातीना ततकार ताव्याद गहने तले आनी अटक देखिल जालीला ह एक तिसरा रूपया है तो सद्या पाहीजा रूपया है त्याचा शोद घेता होता मी आनी कही वेला ताच आमी जला आटक करनी जी दाट सक्यता है बैरहाल अपराधियों ने अजनी में रेस्टोराइंट संचालक से हत्यार की नोग पर हफ्ता वसूली की जो मांग की थी उस पर पुलीस ने करवा ही शुरू कर दी है NBS News के लिए केमरे परसन अखलेश पर द्वाच के साथ रूपा पंडित की रिपोर्ट